दोस्तो वैसे तो दुनिया में आपको एक से बढ़कर एक लड़कियां देखने को मिल जाएंगी जिन में से कुछ तो बेहदी खूबसूरत होंगी और कुछ चुनिंदा लड़कियां बॉड़ी बिल्डर्स भी होंगी लेकिन दोस्तो आपको बता दें कि हमारी दुनिया में ही आपको कई छोटी लड़कियां यानि कि कई यंग गल्स ऐसी भी देखने को मिल जाएंगी जिनकी बॉड़ी और फिटनस के आप कायल हो जाएंगी तो आज के इस एपिसोड में हम आपको कुछ ऐसी यंग गल्स से मिलवाने वाले हैं जिनके आगे बड़े बड़े बॉड़ी बिल्डर्स फेल है लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकोन पर क्लिक करके आल पर जरूर क्लिक कर देना दोस्तो ये छोटी सी लड़की दुनिया की सबसे छोटी फीमेल बॉकसर है जो केवाल एक मिनट में 165 मार सकती है इस लड़की ने तीन साल की उमर में ही बॉकसिंग सीखना शुरू कर दिया था और आज ये कजाकिस्तान से बिलॉंग करने वाली बच्ची वर्ल्ड की सबसे यंगस्ट बोडी बिल्डर कहलाती है ये अपने मुकों से अपने खुद के घर के दर्वाजे तोड़ देती है और तो और ये पेड़ के साथ ऐसे बॉकसिंग करती है जैसे कि इस बच्ची के हाथ पत्थर के हो इस बच्ची के बॉकसिंग कोच इसके फादर खुद है जो पेशे से एक बॉकसर रह चुकी है और दोस्तो जिस बच्ची के पापा बॉकसर रह चुके हो और जिस बच्ची की मा पहलवान रह चुकी हो तो दोस्तो आप सोच सकते हैं कि उनके बच्चे कैसे होंगे दोस्त ये केवल 7 साल की बच्ची है जिसने अपनी माँ जैस बवेन को देखकर जिम करना शुरू कर दिया और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये छोटी सी बच्ची 43 केजी तक बेट लिफ्टिंग कर लेती है आप सामने वीडियो में भी देख सकते हैं अगर आपको हमारे उपर भरोसा ना हो तो इस बच्ची की माँ इसे अपने साथ साथ वर्काउट करा दिया है दोस्तो ज़रा सोचिए ये बच्ची 7 साल की उमर में ऐसी है तो 17 साल की उमर में कैसी होगी इस बच्ची से बाकी लड़कियों को मोटिवेट होना चाहिए क्योंकि सीखने और करने की कोई उमर नहीं होती बस आपके अंदर जजबा होना ज़रूरी है दोस्तो इस लड़की को बहुती पारफुल लड़की माना जाता है क्योंकि ये लड़की हैवी रोड्स को डंबल के साथ अपने कंदों पर रख लेती है और इस लड़की के नाम रिकॉर्ड है 315 पाउंड्स यानि की 140 केजी हैवी वेट लिफ्टिंग करने का ये लड़की भले ही समय 19 साल की हो चुकी हो लेकिन ये इतना हैवी वर्काउट करती है जितना बड़े-बड़े बोड़ी बिल्डर्स भी नहीं कर सकते अब दोस्तो लगभग 1500 किलो की रोड को डंबल के साथ अपने कंदों पर उठाना कोई असान काम नहीं होता बहुत हिम्मत लगती है इसके लिए और ये हिम्मत नियो यॉक में रहने वाली इस लड़की में कूट-कूट कर भरी है दोस्तो पहले आप कुछ सेकिंड्स भर इस लड़की की खुबसूरती को निहार लीजिए बाद में काम की बात पर आएंगे दोस्तो इस रशियन ब्यूटी कम बॉडी बिल्डर की एज में 24 साल है और 12 साल इन्हें जिम में वर्काउट करते हो चुकिये मतलब कि 12 साल की उम्र से ही इन्होंने जिम जाना शुरू कर दिया था इस लड़की को बॉडी बॉडर देखते हैं तो देखते ही रह जाते हैं इन्हें रशिया में मसल बार्बी के नाम से जाना जाता है लेकिन दोस्तो इनकी बॉडी के पीछे की काली सच्चा ये है कि इन्होंने कम मात्रा में स्टरॉड्स का सहरा लिया है तब जाके इनकी ये बोडी बनी है लेकिन दोस्तों इनकी महनत इनके शरीर पर साफ दिखाई देती है दोस्तों ये लड़की बहुती पैशनेबल है जिसके अंदर वेट लिफ्टिंग को लेकर कूट कूट कर जुनून भरा है इस छोटी सी लड़की ने 6 साल की उमर से वरकाउट शुरू कर दिया था और अब इस यंग लड़की की उमर 14 साल हो चुकी है लेकिन ये गर्ल शोशल मीडिया पर तब वाइरल हुई जब इसने 10 साल की उमर में 100 पाउंड्स यानी की 45 केजी की वेट लिफ्टिंग करी जो कि उस समय इस गर्ल के वेट से दो गुना था ये लड़की वेट लिफ्टिंग चैंपियंशिप में 3 बार फरस्ट आ चुकी है और इस लड़की का ड्रीम है नेशनल लेवल पर वेट लिफ्टिंग करने का अब ये लड़की जितनी महनत कर रही है उससे तो लगता है कि इसका ड्रीम जल्द ही पूरा हो जाएगा दोस्तों ये सिर्फ 4 साल की बच्ची है जिसके अंदर आपको एक अलग ही स्पोर्ट स्पिरिट दिख जाएगी इस लड़की की प्रैक्टिस देख कर ही आप समझ जाएगे कि ये कोई साधारन लड़की नहीं है ये लड़की बड़े होकर एक बॉक्सर बनना चाहती है और इसकी हाट प्रैक्टिस देख कर तो साफ लगता है कि ये जल्द ही एक डेंजर बॉक्सर भी बन जाएगी इस लड़की के बॉक्सिंग मैच अपने से 5-5-6 साल बड़ी उमर की लड़कियों के साथ होती है जिनको ये अराम से हरा देती है क्या बात है यार इस छोटी सी बच्ची में बहुत हिम्मत है रशिया में रहने वाली मारियाना नाउमोवा के नाम दुनिया की सबसे यंगस लड़की होने का खिताब है जिसने बेंच प्रैस में 1.500 केजी तक वेट मार रखा है दोस्तों जो लोग जिम जाते हैं उन्हें पता होगा कि बेंच प्रैस में 1.500 किलो वेट मारना कितना मुश्किल होता है दरसल मारियाना जब 4 साल की थी तब से इन्होंने जिम जाना शुरू कर दिया था और रोज इतनी हाड प्रैक्टिस करकर ये आज रशिया की नैशनल लेवल की खिलाडी बन चुकी हैं जिनोंने 2010, 2011 और 2015 में नैशनल लेवल पर सबसे कम उमर में सबसे जादा वेट मारने का खिताब जीता था दोस्तो जियोरजिया में रहने वाली इस लड़की ने महज 3 साल की उमर में वर्काउट शुरू कर दिया था जो अब तो 10 साल की हो चुकी हैं और इस उमर में इस लड़की के 6 पैक भी कफी शानदार दिखाई देते हैं लीजा एक हफ़ते में 30 घंटे वर्काउट करती है और अपने आपको मैंटेन रखने के लिए डेली हाई प्रोटीन डाइट लेती है वैसे दोस्तो 10 साल की उमर में ये सब करना कितना मुश्किल होता होगा यार इस उमर के बच्चे इस उमर में खेलना कूदना पसंद करती हैं लेकिन लीजा को शायद 4 साल की उमर से ही बोडि बिल्डिंग पसंद थी दोस्तो इस लड़की को बच्चपन से इस प्लैनेट की सबसे ताकतवर लड़की कहा जाता है क्योंकि जिस उमर में बच्चे खिलोनों से खेलते हैं उस उमर में वरवारा अकुलोवा भारी वेट को उठा कर इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करवा रही थी और जब ये 12 साल क्यों हुई तो इन्होंने 300 किलो की वेट लिफ्टिंग कर बता दिया कि ये कोई साधारन लड़की नहीं है जब इन्होंने 300 किलो वजन उठाया था तब इनका वेट आप मान सकती हैं सिर्फ 40 किलो था क्या बात है यार जब ये 3 साल की थी तब इन्होंने पहली बार 100 किलो का बारबल उठाया था जिसके बाद लोगों ने इन्हें युक्रेन की सूपर गल का टैक दे दिया था और दोस्तो आपको बता दे 2 साल की उमर में ये अपने पैर उपर करकर हातों के बल खड़ी हो जाती थी आज 2021 में ये 21 साल की हो चुकी है जो आज वेट लिफ्टिंग से अपने देश के साथ साथ पूरी दुनिया में अपना नाम भी रोशन कर रही है तो दोस्तो इन लिटिल गर्स की इतनी महनत के लिए आप वीडियो को एक लाइक तो कर ही सकते हैं और कौन सी गल ने आपको सबसे जदा प्रभावित किया ये भी आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और ऐसी ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप इस चैनल को सबस्क्राइब करके साथ में लगे बैल आइकोन पर क्लिक करके और जाते जाते आप इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेर करते हुए चले जाना इंडारेक्ली आप हमारी थोड़ी सी हेल्प कर दोगे तो आते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई